आप सभी का नमस्कार, मैं समीर जायसवाल, एक इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियर। इस वीडियो के अंदर हमारी जो Switch & Sockets के ऊपर पांच पार्ट की सीरीज चल रही है उसी को आगे बढ़ाते हुए बात करेंगे Anchor बाय Panasonic की। Anchor बाय Panasonic के ऊपर इंडियंस का बहुत ही ज़्यादा ट्रस्ट है। इसकी सेल्स की भी अगर हम बात करें तो बहुत ही ज़्यादा सेल है, मतलब बड़े बड़े ब्रांड्स की आप सेल्स को कंबाइन कर लो तो भी वो Anchor बाय Panasonic के आसपास भी नहीं पहुँचती है। तो इसलिए अगर आप अपना घर रेनोवेट करा रहे हो, नया घर लिया आपने, तो आपको Anchor बाय Panasonic के switches & Sockets के बारे में एक बार ज़रूर जान लेना चाहिए। इस वीडियो की जल्दी से शुरुआत कर रहे हैं और बात करेंगे Anchor Ziva की। सबसे पहले Anchor Ziva के सिक्स एम्पियर स्विच की शुरुआत सिर्फ पंद्रह सोलह रुपीस से हो जाती है। कुछ समय पहले ही लॉन्च होने वाली Anchor Ziva सीरीज आज इंडिया में बहुत ही फेमस हो गई है। आज रूरल एरिया से लेके मेजर इंडियन सिटीज़ में लोग modular fittings लगवा रहे हैं। हमारे इंडियन मार्केट में बहुत बड़ा गैप है, जो लोग बड़े ब्रांड्स के मॉड्यूलर स्विचेस नहीं ले पाते वो अक्सर कुछ लोकल ब्रांड्स के सस्ते स्विचेस ले लेते हैं, जिसमें तरह तरह की दिक्कतें आती हैं, ना वो बाद में अवेलेबल हो पाते हैं और सेफ्टी इश्यूज भी बहुत ज़्यादा उसमें रहता है। तो उनके एक बहुत ही बढ़िया रिप्लेसमेंट के तौर पे Anchor ने लॉन्च किया Ziva सीरीज़। ये सीरीज़ कंपनी ने उतारी बहुत ही सस्ते दाम के अंदर और एक मीडियम क्वालिटी के अंदर। इसके स्विच का डिज़ाइन छोटा ज़रूर है पर Anchor के दूसरे सीरीज़ के डिज़ाइन से काफ़ी अलग है। जैसे कि अगर हम बात कर लें Penta, Rider, Roma से काफ़ी अलग है इसका डिज़ाइन। Ziva के स्विचेस, सॉकेट्स और दूसरी एसेसरीज को हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल दोनों ही तरह से लगाया जा सकता है। पीवीसी का मटेरियल डिसेंट क्वालिटी का है और बैक साइड पे देखेंगे तो कोई शॉक लगने का खतरा नहीं। इसके अंदर कंपनी क्लेम करती है हंड्रेड परसेंट ब्रास का इस्तेमाल किया गया है, कोई इसमें आयरन यूज़ नहीं किया है। और अगर इसकी Modular Sheets की बात कर लेंगे तो काफ़ी डिज़ाइनर शीट्स हैं। सेंटर में आपको एक तरह का कर्व नज़र आएगा, तो प्लेन शीट नहीं है, एक थोड़ा सा डिज़ाइन कंपनी ने यहाँ पर भी आपको दे दिया है। कम Price में अच्छा प्रोडक्ट ढूंढ रहे हैं, Anchor Ziva के साथ जा सकते हैं। चालीस से पैंतालीस परसेंट डिस्काउंट आपको इसकी लिस्ट Price के ऊपर मिल जाएगा। किसी तरह की वारंटी इसके अंदर नहीं आती, कोई स्पेशल फीचर इसके अंदर नहीं आता है। इसकी जो मॉड्यूलर प्लेट्स है उसकी क्वालिटी भी इतनी स्ट्रांग नहीं है कि आप उसको जैसे मर्जी मोड़ लोगे तो वो टूटेगी नहीं। तो आप समझ गए होंगे कि मीडियम क्वालिटी में और लो Price में लेना है तो Anchor Ziva एक बहुत ही परफेक्ट चॉइस आपके लिए हो सकती है। छः एम्पियर, सोलह एम्पियर, पच्चीस एम्पियर, बत्तीस एम्पियर की स्विचेस भी इसके अंदर आपको मिल जाते हैं। सॉकेट्स आपको छः एम्पियर का, छः सोलह एम्पियर का और यूनिवर्सल सॉकेट भी आपको मिल जाता है। कंपनी ने यहाँ पर सेफ्टी शटर्स भी आपको दे दिए हैं। रेगुलेटर का डिज़ाइन मुझे इसका बहुत ही अच्छा लगता है। वन मॉडल और दो मॉडल के अंदर आ जाता है। डिमर्स इसमें नहीं आते, हॉस्पिटैलिटी की कोई रेंज इसमें नहीं आती। मॉड्यूलर एमसीबीज भी इसके अंदर आसानी से आपको मिल जाती है। इसके मॉड्यूलर प्लेट्स की अगर हम बात करें तो वन मॉडल से लेके एटीन मॉडल तक की सारी रेंज आपको मिल जाती है, जो कि कॉमनली एक आम लोग, एक मिडिल क्लास वाले जितने भी लोग हैं अक्सर एक मॉडल से अठारह मॉडल तक का बॉक्स डलवाते हैं। अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं Anchor Penta की।
Anchor Penta एक ऐसी मॉड्यूलर फिटिंग रेंज है, आपको हर दूसरी बिजली की दुकान में मिल जाती है। तो इसे ख़रीदने के बाद आपको इसके रिप्लेसमेंट की चिंता बिल्कुल भूल जानी है। Anchor Penta में प्लेन वाइट और जीना मॉडल काफ़ी फेमस हैं, जिसके इनर बॉर्डर्स में क्रोम फिनिश आ जाती है। बड़े वाइड स्विचेस हैं जो बहुत ही कम आवाज़ करते हैं। Anchor Penta के स्विच सॉकेट्स और दूसरे एसेसरीज काफ़ी हल्के से हैं, मतलब इसका वेट काफ़ी हल्का है, बट अगर इसे सामने से देखते हैं तो काफ़ी सुंदर और ग्लॉसी लुक ये देते हैं। Penta की सीरीज़ में भी कोई स्पेशल बात नहीं है। 6 एम्पियर स्विच नए रेट्स के हिसाब से आपको 24-25 रुपीस में मिल जाता है और Penta के प्राइस लिस्ट पे आपको 40 से 45% का डिस्काउंट आसानी से मिल जाएगा। कोई वारंटी इसके अंदर नहीं आती है, आपको इसका भी ध्यान रखना है। Penta एक ऐसी क्वालिटी है जिसे आप आंख बंद करके खरीद सकते हो अगर आप एक मीडियम क्वालिटी के स्विचेस खरीदना चाहते हो और आपको अगर Ziva की क्वालिटी हल्की मालूम पड़ती है। इसमें भी बैक साइड से शॉक लगने का खतरा ना के बराबर है, क्योंकि इसके अंदर अगेन जो स्क्रूस है उसके ऊपर आपका डायरेक्ट हाथ नहीं लगेगा, इसलिए शॉक लगने का खतरा ना के बराबर है। अगर बहुत ज़्यादा प्रेशर इसके स्विच सॉकेट्स के ऊपर ना लगाया जाए तो सालों साल मुझे नहीं लगता कोई परेशानी आपको इसे स्विच सॉकेट्स और किसी भी एसेसरीज में आने वाली है। 6 एम्पियर, 16 एम्पियर, 25 एम्पियर, 32 एम्पियर की स्विचेस की सीरीज़ इसमें आती है, जो आपको नियॉन इंडिकेटर्स के साथ भी मिल जाती है। सॉकेट्स में 2 pin socket, 3 pin socket, 5 pin socket, universal sockets, shutters के साथ और विदाउट शटर्स भी आपको मिल जाते हैं। इंडिकेटर की क्वालिटी Ziva से तो बहुत ही अच्छी लगती है। Ziva के खास तौर पे इंडिकेटर की क्वालिटी काफ़ी लो है। रेगुलेटर 360 डिग्री रोटेट होते हैं तो इसके टूटने का खतरा बिल्कुल नहीं है, क्योंकि जिस रेगुलेटर के अंदर ना कोई स्टॉपिंग पॉइंट होता है, जैसे मान लो 5 तक ले गए, 5 के आगे वो नहीं घूम रहा, तो वो टूटने का खतरा उसमें ज़्यादा रहता है। इसके अंदर 360 डिग्री रोटेशन वाले रेगुलेटर आपको मिल जाते हैं। हॉस्पिटैलिटी की रेंज इसमें पूरी मिल जाती है। वाइट के साथ इसमें ग्रेफाइट ब्लैक सीरीज़ भी स्विचेस, सॉकेट्स और एसेसरीज में मिल जाती है, जो कि एक डार्क ग्रे कलर है। रेगुलर वाइट और जीना सीरीज़ इसकी बहुत ही पॉपुलर है। और पीवीसी के अंदर ही दूसरे कलर्स की अगर हम बात कर लें तो वो आपके सामने यहाँ पर है। मैं आपको अलग-अलग कलर्स दिखा रहा हूँ। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं अब Rider और Roma Classic सीरीज़ की। सबसे पहली चीज़ आपको Anchor Rider और Anchor Roma के बारे में जान लेनी चाहिए कि Anchor Rider जो है वो थोड़ा सा सस्ता है Anchor Roma से कंपैरिजन में, क्योंकि Anchor Rider की जो क्वालिटी है वो थोड़ी सी हल्की है Anchor Roma के कंपैरिजन में। दोनों ही देखने में एक जैसे लुक देते हैं, बहुत ही स्लीक सा डिज़ाइन है, बहुत ही हैवी ड्यूटी सा डिज़ाइन फ्रंट से लगता है। अगर मैं इसके स्विचेस और सॉकेट्स को हाथ में लेता हूँ तो ये थोड़े से हैवी ज़रूर लगते हैं, तो अच्छी क्वालिटी लगता है कि कंपनी ने इसके ऊपर अच्छा काम किया है Anchor Ziva और Anchor Penta से।
इसे बेटर क्वालिटी बनाने की कोशिश कंपनी ने करी है। साथ ही जो इसके स्विचेस है, एसेसरीज है, वो कॉमन है, मतलब Anchor Rider के Anchor रोमा में लग सकते हैं और रोमा के जो है Rider में लग सकते हैं। यहाँ तक कि Rider और रोमा की जो भी स्विचेस और एसेसरीज है वो दूसरी कंपनीज के मॉड्यूलर प्लेट्स में भी लग सकती हैं। तो ये बड़ी ही खास बात है। नेक्स्ट मैं अगर बात करूँ तो मेरे पर्सनली घर पर भी Anchor रोमा लगा हुआ है और सालों से मैं इसे यूज़ कर रहा हूँ, मुझे किसी तरह की तकलीफ़ नहीं है। एक डिसएडवांटेज जो Anchor रोमा और Rider दोनों में आता है वो है इसकी नॉइस। जब आप इसके स्विच को ऑन ऑफ करते हो तो एक तरह की काफ़ी हाई पिच नॉइस इसके अंदर क्रिएट होती है, जो कि मुझे पर्सनली स्टार्टिंग में अच्छी नहीं लगती थी, पर जैसे जैसे मैं यूज़ टू हो गया इसकी आवाज़ से, अब मुझे बिल्कुल फ़र्क नहीं पड़ता कि ये कितनी आवाज़ क्रिएट कर रहा है। बिल्ड क्वालिटी इसकी जो वर्किंग है बहुत ही आसान है, बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का कंपनी ने इसे बनाने की कोशिश करी है। इसके अंदर हम बात करें तो तीन कलर के अंदर आपको इसके स्विचेस मिल जाते हैं, एक तो पूरा ब्लैक, एक प्लेन वाइट और थोड़ा सा सिल्वर ग्रेश कलर के अंदर भी आपको इसके स्विचेस और एसेसरीज मिल जाती है। ये मुझे पर्सनली बहुत ही अच्छा लगा। कई लोगों को आजकल ब्लैक स्विचेस लगाना बहुत ही अच्छा लगता है, तो वो सीरीज़ आपको इसके अंदर मिल जाएगी। अगेन सेफ्टी स्टैंडर्ड्स की बात करें तो यहाँ पर 10 एम्पियर और 20 एम्पियर के स्विच की सीरीज़ आती है, जो कि मुझे बहुत ही अच्छी लगती है। ये कई ब्रांड सब लाने लगे हैं 10 एम्पियर और 20 एम्पियर के स्विचेस की सीरीज़, क्योंकि ये सेफ्टी के स्टैंडर्ड से काफ़ी अच्छी रहती है। इसके अंदर अगेन नियॉन इंडिकेटर के साथ भी आप इसके स्विचेस वगैरह खरीद सकते हो। सॉकेट्स के अंदर 2 पिन, 3 पिन, 5 पिन और साथ ही यूनिवर्सल सॉकेट्स वगैरह भी, मोटर स्टार्टर, हॉस्पिटैलिटी की रेंज, इंडिकेटर्स अलग अलग कलर्स के, तो पूरी सीरीज़ फुट लाइट का डिज़ाइन देखेंगे बहुत ही सुंदर है। तो ये पूरी सीरीज़ आपको इसके अंदर मिल जाती है। तो ब्लैक, ग्रे, वाइट की सीरीज़ आपको इसके अंदर मिल जाती है। प्लेट्स के अंदर थोड़े अलग अलग कलर्स आपको इसके अंदर मिल जाते हैं। तो मार्केट में अगर आप देखेंगे तो वाइट कलर के Anchor रोमा के स्विचेस तो आसानी से आपको कई सारी दुकानों पे बहुत ही आसानी से मिल जाते हैं। तो आप Anchor रोमा के साथ डेफिनेटली जा सकते हो। Anchor Rider को छोड़ दो, थोड़ा सा पैसा एक्स्ट्रा खर्च करके आप Anchor रोमा के साथ जाइए। नेक्स्ट जो लास्ट हम बात कर रहे हैं आज की वीडियो के लिए वो है Roma urban series. Roma urban series मेरी पर्सनल फेवरेट में से है, क्योंकि अगर इसके मॉड्यूलर प्लेट की डिज़ाइन की बात करें तो एक तो प्लेन डिज़ाइन आता है और दूसरा जो डिज़ाइन आता है उसके सेंटर में अच्छा सा कर्व है, बहुत ही पतली सी इसकी Modular Sheets है और साइडों में अगर आप देखोगे तो बहुत बड़ा बड़ा कर्व्स दे रखे हैं, कर्वेचर दे रखा है, जो कि बहुत ही बहुत ही सुंदर लगता है देखने के अंदर। और जो एक बात मुझे Roma Urban के अंदर बहुत ही अच्छी लगती है वो है इसके स्विचेस। बहुत ही कम आवाज़ करते हैं यार, बहुत ही कम आवाज़ करते हैं और अगर मैं इसको ऑन ऑफ करता हूँ तो बहुत ही ईजिली बिना किसी प्रेशर के आराम से ऑन ऑफ हो जाते हैं। इस तरह के जो प्रीमियम क्वालिटी के स्विचेस आते हैं ना, उसमें आप नोटिस करोगे कि स्विचेस थोड़े अंदर की साइड होते हैं, जिसकी वजह से इसे ऑन ऑफ करना बड़ा आसान होता है और देखने में भी बड़े सुंदर लगते हैं। जिसके स्विचेस काफ़ी बाहर को निकले रहते हैं ना, वो देखने में भी इतने प्यारे नहीं लगते जितने इस तरह के स्विचेस देखने में लगते हैं। इसके अंदर जो है बहुत ही आसानी से वायर का कनेक्शन किया जा सकता है, ये भी इसकी बड़ी अच्छी बात है। फ्लेम रिटार्डेंट है, थर्मोस्टेट मटेरियल का यहाँ पर इस्तेमाल किया गया है। हाई टेम्परेचर्स के ऊपर भी ये प्लेट टिकी रहेगी, जो आपकी लाइफ पार्ट्स हैं वो आपस में टच नहीं होंगे। तो इस सेफ्टी के स्टैंडर्ड से बहुत ही अच्छा कंपनी ने इसे बनाया है। इतना महंगा नहीं है, आप इसे भी डेफिनेटली कंसिडर कर सकते हो। 40 से 45% डिस्काउंट इसके अंदर भी आसानी से मिल जाता है। इसका डिज़ाइन जो है, इनर बॉर्डर्स पे जो अलग अलग डिज़ाइंस है वो मुझे पर्सनली बहुत ही अच्छे लगते हैं। अगर मैं इसके इनर प्लेट की बात कर लूँ, जिसकी फिटिंग सबसे पहले होती है, इनर प्लेट की स्ट्रेंथ बहुत ही लाजवाब है, बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का है। इनर प्लेट जब शानदार होता है तो वायर्स का कनेक्शन वगैरह बहुत ही अच्छा टिका रहता है। आउटर प्लेट की बात करें तो बहुत ही ग्लॉसी लुक है, बहुत ही सुंदर है, बहुत ही फ्लेक्सिबल है, जैसे मर्जी आप उसको रोटेट कर लोगे टूटेगी नहीं। तो बहुत ही अच्छी क्वालिटी है। प्रीमियम क्वालिटी में जाना चाहते हो तो डेफिनेटली कंसिडर करो Roma Urban, ठीक है। इसके जो स्विचेस वगैरह की अगेन सेफ्टी के स्टैंडर्ड से 10 एम्पियर और 20 एम्पियर की सीरीज इसके अंदर मिल जाती है आपको। इन सीरीज़ के अलावा जो इस वीडियो के अंदर मैंने बात करी और जो भी दूसरी सीरीज़ इसकी आती है ना, विजन नाम से, यूरोपा नाम से, वो मार्केट में यार इतनी आसानी से मिलती नहीं है, इसलिए मैंने इस वीडियो के अंदर डिस्कस नहीं करी है। आपके कोई भी डाउट्स है आप कमेंट्स में ज़रूर पूछो। वीडियो कैसी लगी आप कमेंट्स में हमें ज़रूर बताओ ताकि हम और इम्प्रूव कर सकें। मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में। Bye and take care.